शिक्षकों में प्रमोशन का पेंच यानी कभी ना सुलझने वाली गुत्थी। आलम यह है कि एक मुद्दा सुलझता नहीं कि नया मुद्दा सामने आ जाता है। पिछले दो महीने से लगातार प्रमोशन के मुद्दे पर कोई ना कोई शिकायत आए दिन सामने आती है और आलम यह है कि जब प्रमोशन पर रोक लगी है और प्रमोशन को लेकर एक तरह से आवाज़ हाईकोर्ट के दरवाजे के बाद ही जारी होने की उम्मीद जताई जा रही है, फिर भी प्रमोशन को लेकर आए दिन कोई ना कोई नया बखेड़ा, नया नया सवाल सामने आ रहा है। नमस्कार, मैं सत्येंद्र हूँ, आप newscuttocut देख रहे हैं। विवेक दुबे जी हमारे साथ मौजूद हैं। विवेक दुबे जी से इसलिए हम बात करना चाह रहे हैं क्योंकि प्रमोशन के मुद्दे पर जब खूब सारे सवाल आ रहे थे तो इस, इनसे हमने तकरीबन आधे घंटे की बातचीत की थी और उनमें कई सारे सवाल इन्होंने सुलझाए थे। उस तकरीबन एक लाख लोगों ने उस वीडियो को देखा था। विवेक दुबे से हम इसलिए फिर से बात करेंगे, हालाँकि हमारे साथ और भी कई सारे लोग हैं जो इस विषय को काफ़ी करीब से जानते हैं, उसमें पारंगत हैं और उन तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे कि प्रमोशन को लेकर क्या कुछ मुद्दे सामने आ रहे हैं और उनका समाधान किस तरह से होना चाहिए। विवेक जी, अभी भी आए दिन कोई ना कोई सवाल तो आपके पास आ ही रहे होंगे। अभी नया जो सवाल सामने आ रहा है, डबल स्नातक, सीनियरिटी लिस्ट, इन तमाम मुद्दे का तो पेच अभी तक सुलझा नहीं है। अब नई नई क्या शिकायतें आ रही है जो जिसको सुलझाने में या तो विभाग तैयार नहीं है या यूँ कह लीजिए कि सुलझाना नहीं चाहता।
सज्जन जी, बहुत हास्यास्पद है ये बात कि जितने सारे मुद्दे हमने सुलझाए थे या जिनकी जानकारी दी थी, विभाग के कुछ जगहों के अधिकारियों ने उससे परे जाकर और नए नए समस्याओं को गढ़ दिया है। आप सुनेंगे, देखेंगे तो इतना हास्यास्पद सा विषय है। जैसे एक मैं आपके सामने उदाहरण लाता हूँ, अंबिकापुर संभाग की बात है और एक दो जिले से और आया है। साथ ही लिखित में मेरे पास इस बात की शिकायत दे रहे हैं और अपनी सूची भी भेज रहे हैं कि वहाँ से वरिष्ठता सूची जारी हो रहा है। एक शिक्षक का मामला बताता हूँ, वो सहायक शिक्षक है, उसका तबादला उसी जिले के संविलियन हो चुका था 2018 में, 2019 में उसका ट्रांसफ़र हुआ। और एक साथ ही का तो ऐसा है कि प्रशासनिक स्थानांतरण लिखा है, प्रशासनिक स्थानांतरण में तो कहीं भी भेज दे राज्य के अंदर, अगर वो सहायक शिक्षक है उसका नियोक्ता भी परिवर्तित होता है, लेकिन यदि स्थानांतरण प्रशासनिक है तो उसमें वरिष्ठता प्रभावित हो ही नहीं सकती, उसकी वरिष्ठता प्रभावित कर दिया गया है। एक स्वैच्छिक है तो स्वैच्छिक में ऐसा मामला आया है सामने कि उसने उस जिले के एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक में स्थानांतरण लिया, यानी उसका नियोक्ता नहीं बदला, जो जिला शिक्षा अधिकारी थे वही है, और दोनों की वरिष्ठता सूची जारी करते समय अलग-अलग जिले का मामला है, दोनों को ट्रांसफ़र के कारण 2019 से वरिष्ठता गिना जा रहा है। तो अब आप इससे बड़ा हास्यास्पद विषय और क्या लेंगे? क्या एक विभाग के अधिकारी को इतनी जानकारी नहीं है कि कभी भी प्रशासनिक तबादले में वरिष्ठता प्रभावित नहीं होती? क्योंकि जब प्रशासन करता है तो या तो उसे दंड देती, दिया जा रहा होता है या कोई व्यवस्था बनाई जा रही होती है। तो जब प्रशासन ने किसी का ट्रांसफ़र कर दिया तो एक बार उसको सज़ा मिल गई, आप उसको दोबारा सज़ा देंगे उसकी वरिष्ठता प्रभावित करके। दूसरी बात, किसी ने स्वेच्छा से भी लिया तो क्या उसका नियोक्ता परिवर्तित हुआ? उसका एक अधिकार क्षेत्र होता है। जिला शिक्षा अधिकारी का क्षेत्र जिले के अंदर का हिस्सा है। संभाग के अगर अधिकारी हैं जेडी तो उनके अंदर का संभाग है। और जैसे मैं व्याख्याता हूँ तो राज्य में किसी भी जिले में मैं ट्रांसफ़र लेता हूँ तो मेरा जो नियोक्ता है वो डीपीआई ही रहेगा, तो उस स्थिति में मेरा भी वरिष्ठता प्रभावित नहीं हो सकता। तो इस प्रकार के नए नए समस्याओं का जन्म किया दिया जा रहा है अधिकारियों के द्वारा। वो एक मार्गदर्शन नहीं लेना चाहते, वो उच्च अधिकारियों को एक फ़ोन नहीं करना चाहते, वो अपनी सूची निकालते हैं और वायरल कर देते हैं और उसके बाद कर्मचारी परेशान होते रहता है, वो आवेदन देते रहता है, वो हमसे शिकायत करते रहता है। और जब हम बोलते हैं तो वो कई बार अधिकारी तो ऐसा होता है कि हमारे कोई पदाधिकारी जाते हैं तो वो उनसे प्रमाण मांगता है कि इस बात का प्रमाण ला कर दो। तो भाई उच्च अधिकारियों ने भी कभी नहीं सोचा था कि ऐसी समस्याएँ आप खड़ी करोगे तो वो क्यों आदेश निकालेगा। तो ये तो हाल है प्रमोशन का। हालांकि हमको उम्मीद है कि मीडिया के माध्यम से या हमारे संगठनों के माध्यम से धीरे धीरे ये जो समस्याएं जिसको पैदा किया जा रहा है वो सुलझ जाएंगी।
अच्छा, एक बात ये बताइए, वरिष्ठता सूची को लेकर हम देख रहे हैं कि रायपुर जेडी ने दो तीन दिन पहले वरिष्ठता सूची में फिर से दावा आपत्ति मंगाया है। अगर मान लीजिए हाईकोर्ट का ब्रेक नहीं लगा हुआ होता और तय नियमों के आधार पर तय समय समयावधि में अगर प्रमोशन हो गया होता तो तो इसका मतलब है कि गलत सीनियरिटी लिस्ट के आधार पर ही प्रमोशन हो गया होता।
हुआ ही है। दुर्ग इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। दुर्ग में आपने भी देखा होगा लगभग चौंतीस शिक्षकों का आदेश निकालने के बाद निरस्त करना पड़ा। बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। विभाग का एक अधिकारी किसी का प्रमोशन कर देता है, वो कर्मचारी जाकर उस कार्यालय में ग्रहण कर लेता है, पदभार ग्रहण कर लेता है और उसके बाद आप उसका पदोन्नति निरस्त कर देते हैं। क्यों? क्योंकि आपने अपना काम सही तरीके से नहीं किया और आप निरस्त करते हैं, उसका वो कर्मचारी जाएगा न्यायालय, क्योंकि उसे तो लग रहा है कि उसका सही तरीके से हुआ है और अधिकांश मामलों में स्टे भी मिल जाता है। तो कुल मिलाकर जब स्टे मिल जाएगा तो सरकार उसके अगेंस्ट में डिविजनल बेंच में जाएगी, तो आप मामला खुद लटका रहे हैं। भाई आप ऐसा काम क्यों नहीं करते कि जो नीति संगत नियम है उसके तहत आप काम कीजिए। राज्य कार्यालय से एक सीधा सीधा गाइडलाइन आ जाना चाहिए कि किस किस मुद्दे पर क्या क्या हम मानेंगे, ट्रांसफ़र के मुद्दे पर हम ये मानेंगे, इस मुद्दे पर हम ये मानेंगे। मेरा सवाल ये है कि जब आप बतौर पत्रकार होते हुए ये देखते हैं कि इतने सारे मीडिया में या सोशल मीडिया में मुद्दे आए, आपके मन में ये जिज्ञासा पैदा हुई कि मैं जानूं कि आखिर इसका सबका हल क्या हो सकता है। आप हमसे बात करके पूछ सकते हैं कि भाई इसमें नियमों के तहत क्या-क्या होना चाहिए। तो जो हमारे विभाग के उच्च अधिकारी हैं उनके पास तो हर मामले की जानकारी है, वो हर चीज़ का निपटारा करना जानते हैं, तो क्यों ना उन्हीं की तरफ से एक गाइडलाइन दे दी जाए कि भाई जिला शिक्षा अधिकारी भाई हमारे जेडी इस नियम का पालन कीजिए, इसमें जो भी फिट बैठता है आप उसको कीजिए और उसके बाद जिसको समस्या होगी वो न्यायालय जाएगा, वो अगला स्टेप हो। लेकिन यहाँ तो उल्टा हो रहा है, अधिकारी खुद ही समस्या क्रिएट कर दे रहे हैं। यदि कोई अधिकारी इस प्रकार की प्रमोशन की सूची जारी करता है तो जिसने ये गलती की है प्रारंभिक स्तर पर, जिसने स्थानांतरण की बात को छुपा दिया, क्या एक कार्यालय के कर्मचारी को ये नहीं पता है उस बाबू को जो प्रारंभिक लेवल पर है विकास खंड पे कि कौन उसके विकास खंड में ट्रांसफ़र से होकर आया है, जबकि ये सब चीज़ें सर्विस बुक में इंदराज होती हैं। आपको मज़ेदार चीज़ बताता हूँ, प्रमोशन एक ऐसा मुद्दा है जिसमें डीपीसी कमेटी बैठती है, उसमें नियम ही है कि जब तक सर्विस बुक का जांच नहीं होगा तब तक आप प्रमोशन नहीं दे सकते। तो सर्विस बुक तो एक ऐसी चीज़ है कि जब उसका ट्रांसफ़र हुआ होगा तभी उस बात को लिखा गया होगा कि अमुक कर्मचारी का इस आदेश के तहत यहाँ ट्रांसफ़र किया जाता है। तो इससे यह भी साबित होता है कि उसके सर्विस बुक का सही तरीके से या तो संधारण नहीं हुआ इसलिए वो बात छूट गई थी, या फिर उसका जांच ही नहीं हुआ और प्रमोशन आदेश निकाल दिया गया। तो विभाग को इसको बहुत गंभीरता से लेना चाहिए। विभाग इस तरीके से मत ले कि हम आरोप लगा रहे हैं, आरोप तो आपके कागज़ से अलग अपने आप साबित हो गया। इसी बालोद में ऐसा भी हुआ कि स्थान कोर्ट का स्टे था और उसके बाद जारी कर दिया गया और एक घंटे बाद उस आदेश को कैंसिल करना पड़ा। विभाग की छवि धूमिल होती है। हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम आपस में समन्वय करें। अगर हम कर्मचारी संगठन के नेता हैं, हम उस बात को बताते हैं तो उनको गंभीरता से लिया जाए और इन छोटी-छोटी समस्याओं को गंभीरता से निपटाया जाए, नहीं तो प्रमोशन की प्रक्रिया जो सरकार चाहती है वो आज नहीं एक साल बाद भी पूरी नहीं हो पाएगी।
हमारे साथ संयुक्त शिक्षक संघ के गिरजा सर हैं। सर ये बताइए, तो एक अंतहीन कथा हो गई प्रमोशन की। प्रमोशन वाकई में ये विवाद पैदा किया गया है, सरकार चाहती नहीं, विभाग चाहता नहीं, या यूं कह लीजिए कि ये नासमझी है विभाग के उन अधिकारियों की जिसकी बदौलत ये पूरा का पूरा मामला उलझ गया प्रमोशन का।
देखने में तो यही लगता है कि विभाग प्रथम दृष्टया यही यह नहीं चाहती है कि यह विवाद सुलझे और प्रमोशन हो, क्योंकि यदि चाहती तो जितने भी मुद्दे उठ रहे हैं मार्गदर्शन के लिए उनके पास पत्र भी आ रहे हैं, उसमें स्पष्ट मार्गदर्शन जाता, भाई दो धन दो बराबर आपको चार करना है। तो यहाँ तो ये है कि अपने हिसाब से करो, अपने हिसाब से बनाओ। पांच संभाग हैं तो पांचों जगह आपको देखने में मिलेगा अलग अलग सीनियरिटी लिस्ट है, डबल स्नातक के अलग नियम है, कहीं प्रमोशन करके बैक कर रहे हैं, तो तरह तरह के मामले हैं। तो ये है, सरकार यदि दृढ़ इच्छा शक्ति से इसको करना चाहती है, माननीय प्रमुख सचिव यहाँ पे हैं और उन्होंने निर्देशित किया है कि एक महीने में होना चाहिए, वो एक महीने में हुआ कहाँ, नहीं हो पाया। यदि सरकार चाहती तो अवश्य होता। इसलिए सरकार को इस पे गंभीरता से लेना चाहिए और अधिकारियों को भी समझना चाहिए इसको, और अधिकारियों को समझ करके उसका निराकरण करना चाहिए।
अच्छा सर ये बताइए,
कई मामलों में तो ऐसा लगता है कि अधिकारी जानबूझ के इस मामले को उलझाते हैं, चाहे उसके पीछे उनका कोई भी स्वार्थ हो, मैं उस पर नहीं जाना चाहता। उलझाते हैं और उलझा के या तो तमाशा देखते हैं या फिर मामला को और आगे बढ़ाते हैं, तो ऐसा होना उचित नहीं है। दूसरी बात, कर्मचारी संगठन से होने के नाते हम बहुत मामलों को तथ्य के तहत उनके पास रखते हैं, उनको भी नज़रअंदाज करते हैं। यदि हम किसी मामले को लेकर जाते हैं, जैसे मैं सीनियरिटी का मामला बताऊं, सीनियरिटी का मामला क्या है? सीनियरिटी के मामले में ये अभी किया जा रहा है ज़्यादातर जगह पे, यदि सीनियरिटी में नियोक्ता बदल रहा है तो आपकी सीनियरिटी उस डेट से मानी जाएगी जिस डेट से आप ज्वाइन करते हैं।
सामान्य प्रशासन का सीनियरिटी का नियम लागू है। सामान्य प्रशासन का नियम कंडिका कहता क्या है? उसमें यह कहता है कि आप स्थानांतरण होने पे अपने संवर्ग में कनिष्ठ माने जाएंगे। तो संवर्ग में कनिष्ठ माने जाने का अर्थ क्या है कि जिस डेट से ज्वाइन करेंगे उसी डेट से आप दोगे, ऐसा तो स्पष्ट लिखा नहीं है। कई जगह यह भी आपको देखने को मिलेगा कि जिस सन के वो शिक्षक हैं उस सन के आखिरी में उसको लिखा गया है, तो यहाँ तो अलग-अलग हो रहा है। तो इस पर स्पष्टता होनी चाहिए, स्पष्टता होने पर ही आगे बढ़ेगा। यदि आप कहते हैं कि वहाँ उसी डेट से ज्वाइनिंग माने जाएंगे तो कोई आप आदेश दिखा दीजिए, सामान्य प्रशासन के आदेश है जिसमें स्पष्ट लिखा है, देख लीजिए कि जिस डेट से वो ज्वाइनिंग करेंगे उस डेट से उनकी वरिष्ठता मानी जाएगी, लेकिन ऐसा कहीं नहीं लिखा है। तो इसमें सरकार को चाहिए, शिक्षा विभाग को चाहिए कि जो जो विवाद के बिंदु हैं उन पे स्पष्ट एक मार्गदर्शन पत्र जारी करे और उसके बाद से प्रमोशन हो तो प्रमोशन मैं कहता हूं हफ्ते से पंद्रह दिन में अच्छे से और आसानी से हो जाएगा।
हाईकोर्ट से रास्ता निकलेगा लग रहा है?
संभावना तो है, क्योंकि सरकार ने इसमें जवाब दे दिया है, क्योंकि जिसमें सरकार जवाब नहीं देती है, जवाब के लिए कई बार समय लेती है, उसमें लटकता है, लेकिन सरकार के जवाब देने के बाद एक संभावना बनी है और हम लोग भी चाह रहे हैं और हमारे भी कई जो साथी लगे हुए हैं उनके द्वारा भी यह कहा गया है कि इसका निराकरण हो और प्रमोशन तो हो, भले ही वो अध्ययनाधीन रहे कोर्ट के आने वाले समय में, क्योंकि दो चार दस बीस या सौ मामले यदि न्यायालय में लगे हैं तो यहाँ हजारों लोगों की प्रमोशन की बात है, उनको नहीं रोकना चाहिए और प्रमोशन होना चाहिए।
आ, किस तरह की शिकायतें अभी भी आप लोग तक पहुंच रही है? आप लोग चूंकि लगातार अगुवाई करते हैं, संगठन से हैं, सब शिक्षक संघ से, आप लोग के पास जब सहायक शिक्षक जो आते हैं या सहायक शिक्षक ना भी आए, शिक्षक भी आए, आ, अपने प्रमोशन की बात करते हैं, अभी नया क्या मामला सामने आ रहा है आप लोगों के पास, नई शिकायतें क्या आ रही हैं?
देखिए, शिकायतों का तो अंबार लगा हुआ है। वास्तव में जब जब से प्रमोशन की प्रक्रिया शुरू हुई है, हमारे शिक्षकों की बहुत सारी शिकायतें रही हैं। एक नया जो अभी जैसे विवेक भाई ने कहा कि वरिष्ठता सूची को लेकर जिनका स्थानांतरण हुआ है, तो स्थानांतरण को लेकर कि उनके वरिष्ठता सूची में नाम जो है गलत तरीके से रखा गया है, गलत तरीके से उनका स्थान वरिष्ठता सूची निर्धारित वरिष्ठता सूची निर्धारित की गई है। ये एक बड़ी समस्या है। और वो जैसे बता रहे हैं कि नियोक्ता नहीं बदला है, फिर भी उनके वरिष्ठता को प्रभावित कर दिया गया है, ये एक बड़ी समस्या है। ये आ रही है लगातार कई शिक्षकों के साथ में। दूसरी, स्नातक को लेकर, डबल स्नातक को लेकर, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए, शिक्षा जो है व्यक्ति का मौलिक अधिकार है और आप किसी व्यक्ति को शिक्षा प्राप्त करने के लिए रोक नहीं सकते। वो एक बार स्नातक करे, दो बार स्नातक करे या जितनी बार भी स्नातक करे, जितने विषयों में अगर स्नातक होता है और कोई व्यक्ति करना चाहता है, वो कैपेबल है या उसके पास ऐसी योग्यता है, उन्होंने मेट्रिकुलेशन जो है उसमें किया हुआ है उस उन विषयों में, तो उनको अवसर मिलना चाहिए। और यदि अवसर मिला है, किन्हीं ने किन्हीं ने किया है दो बार स्नातक, तो उसको उसका लाभ भी मिलना चाहिए। आप उस व्यक्ति से पूछ लीजिए कि आप कौन से स्नातक का लाभ लेना चाहते हैं, और वो जिस स्नातक का लाभ लेना चाहते हैं उस स्नातक के आधार पे उनको लाभ प्रदान किया जाए। तो इस तरह की समस्याएं आ रही हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात, मुझे ऐसी मुझे ऐसा लगता है कि सरकार की ओर से प्रमोशन को लेकर जो है उनकी मंशा है कि प्रमोशन करें शिक्षकों को शिक्षकों को प्रमोशन का लाभ दें। और इसी मंशा के साथ उन्होंने पाँच वर्ष का जो नियम है, पाँच वर्ष का अनुभव का, उसको शिथिल करते हुए तीन वर्ष का अनुभव उन्होंने मान्य किया हुआ है, कैबिनेट में पास किया गया है। उसके लिए राज्यपाल के महोदय के द्वारा अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। तो ये सब चीज़ सरकार चाह रही है, सरकार की मंशा है, किंतु निचले स्तर पर जो हमारे अधिकारी हैं वो कहीं ना कहीं अपने कर्तव्यों को बहुत अच्छी तरीके से निर्वहन नहीं कर रहे हैं। शायद उनकी विषय को लेकर स्पष्टता भी नहीं है और जिसके कारण बहुत सारी समस्याएँ आ रही हैं। सब अपने अपने हिसाब से अलग अलग नियम निर्धारित कर रहे हैं अलग अलग तरीके से सूची प्रकाशित कर रहे हैं, ग्रेडेशन वरिष्ठता प्रकाशित कर रहे हैं और हमारे शिक्षक परेशान हो रहे हैं, परेशान होकर कुछ लोग कोर्ट जा रहे हैं। तो ये समस्या निचले स्तर की है। निचले स्तर को मैं ऐसा मानता हूँ कि प्रशासन को उच्च स्तर पर जो मंत्रालय में बैठे हुए हमारे विभाग के बड़े अधिकारी हैं उनको ध्यान देना होगा और एक स्पष्ट गाइडलाइन जारी करनी होगी प्रत्येक प्रदेश के प्रत्येक जिलों के लिए कि आप इन इन बिंदुओं के आधार पर प्रमोशन करिए, ये ये गाइडलाइन होंगे तो शायद पूरे जिले में और प्रत्येक प्रत्येक जिले में पूरे राज्य में एक साथ सही तरीके से प्रमोशन हो पाएगा।
अच्छा, ये बताइए, जब प्रमोशन जब की प्रक्रिया या कोई अधिसूचना जारी होती है तो जाहिर सी बात है कि दिशा निर्देश जारी होता होगा, तो ये डबल स्नातक आ गया या ट्रांसफ़र से आपकी सीनियरिटी लॉस होगी, इस तरह के को लेकर कोई क्या दिशा निर्देश है नहीं क्या, कोई स्पष्टता नहीं है क्या? आखिरकार ये जो बार बार कहा जा रहा है कि हम चूंकि शिक्षक शिक्षाकर्मी थे उस दौरान हमने प्रमोशन लिया था, उस वक्त की सीनियरिटी लॉस का मसला, अभी हम चूंकि सरकारी शिक्षक हो चुके हैं, हमारा सीनियरिटी लॉस नहीं माना जाना चाहिए, ऐसी स्थिति में क्या स्पष्ट दिशा, दिशा निर्देश नहीं है क्या?
देखिए सत्येंद्र जी, शिक्षाकर्मी का जन्म ही विसंगति से हुआ है, तो ये तो हमको भी पता था और अधिकारियों को भी पता था कि जब हम प्रमोशन करेंगे तो ये सब विसंगतियाँ आएंगी। मैं तो उससे भी बड़े विषय की ओर आपका ध्यान आकृष्ट करता हूँ। जब भी एक छोटी सी भर्ती होती है, मतलब 50 पोस्ट 100 पोस्ट की जब भर्ती होती है, तो आप उसमें भी देखे होंगे कि यदि कहीं पर विवाद की स्थिति नज़र आती रहती है, सरकार को लगता है, तो कैविएट दाखिल किया जाता है। इतने महत्वपूर्ण मुद्दे पर जहाँ पर आप तीस हज़ार चालीस हज़ार लोगों के प्रमोशन का दावा करते हैं, आपने कैविएट दाखिल नहीं किया। यदि कैविएट दाखिल किया होता तो आज ये स्थिति नहीं बनती, पहले आपको पक्ष रखने का मौका दिया जाता और ये प्रक्रिया बाधित नहीं होती। दूसरी बात, समय पे जो आपने बनाया था, अगर उस समय पे कर दिया गया होता तो भी बहुत सारे लोगों का प्रमोशन हो गया होता, जैसे बस्तर में हो गया था, वो फिर प्रक्रियाधीन रहता, रोक नहीं लगती। लेकिन यहाँ पर समय पर जो खुद टाइम टेबल बनाया गया, अगर शिक्षक किसी चीज़ को टाइम टेबल पर नहीं करता है, आप उस पर कार्रवाई करते हैं। अधिकारियों ने, मतलब आपके 95% अधिकारियों ने काम नहीं किया, एक बस्तर में जारी हुआ, उसका बाकी जगह पे तो प्रोसेस ही पूरे नहीं हो पाए। तो ये सब चीज़ों को ध्यान देना होगा। रही बात आप अगर चाहते थे, बना तो नहीं था, ये तो जग जाहिर है, क्योंकि यदि बना होता, अगर फार्मूला कुछ बना होता या इन समस्याओं को जो सामने आते गए उसको लेकर अगर एक नीति निर्देशिका जारी कर दी गई होती तो ये स्थिति निर्मित ही नहीं होती। तो वो तो बिल्कुल जग जाहिर है कि वो बना ही नहीं है या बनाया नहीं गया है, क्योंकि अलग अलग जेडी ने अलग अलग निर्देश जारी किया। जैसे फॉर एग्जांपल कहीं पर ऐसा भी आया कि एक एक दो हज़ार बाईस की स्थिति में वरिष्ठता की गणना की गई, कहीं पर एक चार दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में गणना की गई, तो ऐसा कैसे हो गया? क्या पाँच जेडी का एक डीपीआई मीटिंग ले रहे हैं और ऊपर से निर्देश दे रहे हैं, एक को अलग बात समझ में आई, चार को अलग बात समझ में आई, ऐसा तो हो नहीं सकता। फिर आप ही ने खबर चलाई, कई बार ये खबरें चली कि इस मुद्दे को लेकर, प्रमोशन के मुद्दे को लेकर वीसी हुआ है, जेडी से जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिए जा रहे हैं, वहाँ पर अलग अलग जिला शिक्षा अधिकारी अलग अलग काम कर रहे हैं, डीपीआई से जेडी को दिया जा रहा है, वो अलग अलग काम कर, किया जा रहा है। तो हमारा आपके माध्यम से अधिकारियों से निवेदन है कि इसको अन्यथा ना लें। प्रक्रिया चूंकि 10 तारीख के बाद ही चालू होगी, अगर मान लीजिए कोर्ट में केस जीत भी जाते हैं तो भी 10 के बाद चालू होगी, तो उसको लेकर जिन जिन मुद्दों पर विवाद आ रहा है, आज भी समय है, एकदम स्पष्ट दिशा निर्देश जो उच्च अधिकारियों को सही लगता है वो जारी कर दें। उनके पास पूरे नियम निर्देश हैं, वो जानते हैं। और जैसा कि गिरजा भैया ने कहा, 10 से 15 दिन हार्डली लगेंगे और पूरा प्रमोशन हो जाएगा, क्योंकि यदि ये प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई तो कई शिक्षक साथी हमारे ऐसे भी रहेंगे जो रिटायर हो जाएंगे और उसके बाद आप उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं बना पाएंगे। जैसा कि अनुकंपा नियुक्ति के मामले में हुआ, जिन्होंने अपने परिजनों को खो दिया, आज वो दर दर को भटक रहे हैं क्योंकि उनके लिए फिर नियम नहीं बन पाए। आज संविलियन से वंचितों के लिए हो रहा है, 213 शिक्षक ऐसे हैं जिनका संविलियन नहीं हुआ है, उनको ना तो समय पर वेतन मिल रहा है ना उनका संविलियन हो रहा है। आपके माध्यम से मैं इसकी ओर भी ध्यान लाना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग, 213 करीब शिक्षक हैं ऐसे जो अनुकंपा नियुक्ति पाए थे और जिनका 2 साल पूरा हो चुका है पिछले साल ही, लेकिन उनके लिए संविलियन का निर्देश जारी नहीं किया गया है, कहकर उनका संविलियन नहीं हो रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वेतन नहीं पाए हैं। एक तो महिला शिक्षक ऐसी शिक्षिका ऐसी थी जिसको 14 महीने से वेतन नहीं मिला है, उनका घर कैसे चल रहा होगा? तो विभाग के अधिकारियों को संजीदगी से इन मामलों को लेना होगा और अगर चाहते हैं कि प्र-, प्रमोशन की जो बड़ी प्रक्रिया है वो बेहतर तरीके से निपटे तो आज भी समय है। सारे मामले, चाहे स्थानांतरण का हो, चाहे डबल स्नातक का हो, चाहे अन्य मामले हो वरिष्ठता के, वो सारे पब्लिक फोरम में आ चुके हैं। उन्हें लेकर आज भी यदि निर्देश जारी कर दिए जाते हैं और 10 तारीख को हमारा मामला अगर न्यायालय से सुलझ जाता है, अगर सरकार ने सही तरीके से जवाब पेश किया है, तो बिल्कुल इसी महीने मार्च में ही सबका प्रमोशन हो जाएगा। और अगर मंशा नहीं होगी तो फिर ढीला ढाला रवैया रहेगा और फिर ये साल भी लग सकता है।
सर, एक आखिरी सवाल, सीनियरिटी लॉस का मामला सुलझेगा क्या? आपको लग रहा है कि वरिष्ठता जो प्रभावित हो गई है ट्रांसफ़र की वजह से, जिसको लेकर कल अलग अलग फॉर्म बन गए हैं, कुछ केस भी दाखिल हुए हैं, सोशल मीडिया पर तो हमें लगता है कम से कम सौ से ज़्यादा डेढ़ सौ ग्रुप सिर्फ और सिर्फ स्थानांतरण को लेकर बने, तो मामला सुलझेगा या लग रहा है कि ये सिर्फ और सिर्फ जो है एक यूँ ही आवाज़ उठ रही है और इसका कोई मतलब नहीं रहेगा?
इसका पूरा निर्भरता है सरकार के ऊपर और सरकार के मंत्रालय में जो उच्च स्तर पर अधिकारी बैठे हैं उनके ऊपर। उनको इसके बारे में स्पष्ट नीचे में निर्देश जारी करना पड़ेगा। स्थानांतरण की स्थिति में सामान्य प्रशासन विभाग की व्याख्या ये है और उसके अलावा जो डबल स्नातक की स्थिति में व्याख्या ये है, स्पष्ट करना पड़ेगा, क्योंकि किसी भी कर्मचारी का पदोन्नति और भर्ती राजपत्र के आधार पे होता है और राजपत्र में सेवा शर्त के अलावा उसकी न्यूनतम योग्यता लिखी रहती है। उसमें सिर्फ ये लिखा है कि इसको शिक्षक बनने के लिए स्नातक चाहिए, विषय आधारित है तो विषय पे चाहिए, उसमें ये तो नहीं लिखा है कि डबल स्नातक किया है तो यह पात्र हो जाएगा, तो ऐसी बात उसमें नहीं लिखी है। तो जो चीज़ लिखी नहीं है उसको आप अपनी दिमाग की उपज बना के उसको सवाल को ला-, लाएंगे तो तरह तरह के सवाल पैदा होंगे, आप कर नहीं पाएंगे। तो जो चीज़ लिखी ही नहीं गई है उसके बारे में अधिकारियों को भी नहीं सोचना चाहिए। हाँ, कहीं पे लिखा है उस कागज़ को लाइए और बताइए, प्रेस मीडिया को भी बताइए, देखिए भाई डबल स्नातक जो किए हैं वो अपात्र होंगे, जो स्थानांतरण से आ गए हैं वो स्थानांतरण के डेट से ही उनको माना जाएगा। आप स्पष्ट बताइए ना। तो आप भी जानते हैं इस बात को कि स्पष्ट कोई, आप भी अधिकारियों से पूछते हैं तो उनका जवाब नहीं रहता, अलग-अलग अधिकारी अलग-अलग उसी मुद्दे पे जवाब देते हैं। तो इसकी निर्भरता पूरी तरह से मंत्रालय है, शिक्षा विभाग और वहाँ के बैठे अधिकारी इस पे स्पष्ट निर्देश जारी करते हैं। जो नियम बने हुए हैं उसके आधार पे, नियम सभी में बने हैं और सारे नियम उनके पास है, व्याख्या अपने अपने हिसाब से अलग-अलग करते हैं, उस व्याख्या को सही करना पड़ेगा। यदि सही करते हैं तो सीनियरिटी का मामला भी निपटेगा, डबल स्नातक का मामला भी निपटेगा और आसानी और सरलता से पदोन्नति का लाभ सारे शिक्षकों को मिलेगा और इसका लाभ सरकार को मिलेगा। और नहीं तो इसी तरह से खेल होते रहेंगे और खेल में फिर ना तो कोई हारेगा ना कोई जीतेगा और खेल चलता रहेगा।
दस मार्च को कुछ हल निकलेगा?
हाँ, निश्चित तौर पे मुझे ऐसा लगता है सरकार ने अपना जवाब दे दिया है, दस मार्च को हल निकलेगा और हमारे शिक्षक साथियों को बहुत जल्द प्रमोशन का लाभ मिलेगा।
तो प्रमोशन की बात हर कोई उम्मीद यही कर रहा है कि प्रमोशन का लाभ मिलेगा, प्रमोशन की जितनी अड़चने हैं वो दूर हो जाएगी। लेकिन जिस तरह से विवाद सामने आ रहे हैं, मामला कोर्ट में है और जिस तरह से एक के बाद एक कोर्ट में भी जाने के बाद मामला कोई सुलझ सा नहीं गया है, या यूँ कह लीजिए कि मामले सवाल खत्म नहीं हुए हैं, सवाल पनप ही रहे हैं। ऐसे में लगता है कि आने वाले दिनों में प्रमोशन का पेच बहुत सहजता के साथ नहीं सुलझने वाला है। नमस्कार।